Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे UNIVERSAL CABLES के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं, पहले देख लेते हैं फंडामेंटल्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और डिसाइड करते हैं कि किन लेवल्स के अंदर हम लोग को बाइंग करनी चाहिए और क्या हो सकते हैं इसके आने वाले समय में टारगेट्स। तो अगर हम लोग देखें UNIVERSAL CABLES तो ये कई तरह के पावर केबल्स बनाते हैं जो कि 1.1 किलोवाट से लेके 400, अ, किलोवाट तक के बीच में रेंज करता है। और मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो एक स्मॉल कैप कंपनी है। स्टॉक की पी और इंडस्ट्री की बात करें, इंडस्ट्री की पी की बात करें तो स्टॉक की पी कम है और बुक वैल्यू करंट प्राइस में भी देखेंगे तो बुक वैल्यू ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं, अ, जो कंपनी की वैल्यूएशन है वो थोड़ी सी सस्ती है, मतलब, अ, बुक वैल्यू करंट प्राइस में थोड़ा सा, अ, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट फिर भी, अ, थोड़ा सा डिफरेंस है। तो अल्टीमेटली कंपनी थोड़ी सी चीप मिल रही है हम लोग को यहाँ पे। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखेंगे तो वो थोड़ा सा लो है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी थोड़ा सा लो है। एक बार हम लोग इंडस्ट्री से एक बार हम लोग कंपेयर कर लेंगे, लेकिन हम लोग 15% के नीचे आर ओ ई और आर ओ सी ई दोनों ही को थोड़ा सा कम मानते हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे अच्छी खासी है। सेल्स ग्रोथ थोड़ी सी, अ, ठीक है, मतलब स्मॉल कैप के लिए, अ, और फिलहाल अभी देखेंगे तो, अ, सेल्स ग्रोथ के अंदर मतलब सेल्स के अंदर, अ, खास करके पावर केबल्स के अंदर थोड़ा सा एक्सपेंशन देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक स्पेस अच्छी खासी है। अभी भी बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पे केबल्स नहीं है वायर की, जहाँ पे, अ, इलेक्ट्रिसिटी अभी तक नहीं मिलती है। ऑल्दो ये बहुत मतलब थोड़ा सा एक डिबेटेबल टॉपिक है, तो इस पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन करने का फ़ायदा है नहीं। तो मतलब थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी, अ, लेफ्ट राइट कह सकते हो कि इसकी हो सकती है, तो यहाँ पे इस पर डिबेट करने का कोई मतलब नहीं है। इसलिए प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे कंपनी की ठीक ठाक है, मार्जिन कंपनी की काफ़ी कम है यहाँ पे। डिविडेंड कंपनी, अ, पे, अ, कम डिविडेंड पे कर रही है और फेस वैल्यू देखेंगे तो 10 रुपये की है। नीचे आएंगे और डेट और रिजर्व्स की बात करें तो, अ, कंपनी के डेट्स की अगर बात करें तो 748 की है। रिजर्व, रिजर्व्स उन्होंने ऑलमोस्ट डबल बना के रखे हैं, ऑलमोस्ट डबल नहीं, डबल से काफ़ी कम है यार। नीचे आएंगे प्रॉफिट एंड लॉस पे तो सेल्स में देखेंगे तो 817 से लेके आज ट्रेलिंग 12 मंथ की बात करें तो 212 के आसपास है। तो सेल्स में एक अच्छा खासा हम लोग देख सके, सकते हैं कि इंक्रीमेंट है। हालांकि इधर भी देखेंगे तो 2021 से खास करके ही एक अच्छा हम लोग को सेल्स ग्रोथ देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट में भी एक अच्छा खासा राइज देखने को मिला है, ऑल्दो यहाँ पे जो, अ, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो थोड़ा सा कम हुआ है। तो अगर मार्जिन दोबारा अपने लाइन पे आ जाती है, मतलब 11-12% के आसपास, तो दोबारा प्रॉफिट यहाँ पे एक बढ़ता हुआ आप लोग दोबारा से देख सकते हो। कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन देखोगे तो यहाँ पे ये नेगेटिव है, तो एक अच्छी बात नहीं है फिलहाल, क्योंकि मेन जो बिजनेस है, जो मेन कोर बिजनेस है, उससे धंधे से में पैसा आते रहना चाहिए। एफ आईज़ की होल्डिंग देखेंगे तो यहाँ पे बहुत कम ही है, बहुत मिनिमम होल्डिंग है। डी आईज़ में भी देखेंगे तो दो ही परसेंट है। पब्लिक की होल्डिंग ओवरऑल देखेंगे तो वो यहाँ पे 35% के आसपास ही मिलेगी, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आए हैं इसमें। सीधे आते हैं हम लोग अब चार्ट्स पे। चार्ट्स पे देखेंगे तो चार्ट्स पे इन लेवल्स के आसपास एक डबल बॉटम बना था या कह सकते हो कप एंड हैंडल बना था। उसके बाद यहाँ से एक breakout देने के बाद कंपनी ने अच्छा खासा रनअप दिया। तो फिलहाल अभी हम लोग को करना क्या चाहिए, अभी आज के दिन भी देखेंगे तो कंपनी 20% भागी है, लेकिन कंपनी अगर ओवरऑल देखें तो थोड़ी सी अंडर वैल्यूड अभी भी है। तो इसका मतलब ये है क्या कि अभी हम लोग इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं, बची हुई कुछ बाइंग है। तो सिंपल सा आंसर है कि इसके अंदर बाइंग कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। तो उस रिस्क मैनेज को मैनेज करने का क्या कर सकते हो आप, तो पहले तो एक चीज़ आप लोगों को देखना है कि इसको कल का आप लोगों को वेट करना चाहिए। कल अगर इस लेवल के ऊपर कंटिन्यू कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक बार पहले भी आ चुका है, यहाँ पे लेवल्स पे देखोगे एक बार पहले भी आ चुका है, यहाँ से रिजेक्शन लेके नीचे गया है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट हम लोग कह सकते हैं कि ऑल टाइम हाई को ब्रेक कर रहा है और यहाँ पे एक breakout दे रहा है। तो यहाँ पे इस वाले लेवल्स पे आप लोग डेफिनेटली बाइंग कर सकते हो, बट पहली चीज़ आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि क्वांटिटी स्मॉल होनी चाहिए और स्टॉप लॉस यहाँ पे अगर र-, लगाओगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा। ये तो मतलब 20% की कैंडल तो आज ही है, अगर यहाँ से अपने नीचे भी आता है तो आ जाता है तो 16% के आसपास आपका एसएल चला जाएगा। फिर उसके बाद देखोगे तो इसके नीचे आएगा तो आपको 29-30% के आसपास स्टॉप लॉस चला जाएगा। मतलब पागलपन है इतना बड़ा स्टॉप लॉस लेना, तो ये काम तो नहीं कर सकते हम लोग। तो करना क्या होगा, पहले तो क्वांटिटी इसमें कम रखेंगे। दूसरी चीज़ ये ध्यान रखनी है कि अगर कल रेड कैंडल से खुलती है, रेड कैंडल से शुरुआत होती है, अगर यहाँ के आसपास खुलती है तो फिर बाइंग करनी ही नहीं है इसके अंदर फिलहाल। फिर वेट करेंगे हम लोग, वेट करेंगे कि इन लेवल्स पे थोड़ा सा ये कंसोलिडेट करे, कंसोलिडेट करने के बाद breakout दे, फिर हम लोग उसके अंदर थोड़ी सी और क्वांटिटी बढ़ा के बाइंग कर सकते हैं, स्टॉप लॉस इन लेवल्स के नीचे ले सकते हैं। कल अगर बाइंग कर रहे हो इसके अंदर तो कल बाइंग करने का भी तरीका है, बट वो तरीका ऐसा है कि क्वांटिटी अपनी कम रखो, 30 या 40% के आसपास। मान लो कि अगर 10,000 की क्वांटिटी खरीदनी थी तो 3 से 4,000 की बाय करो। स्टॉप लॉस आप लोग सिंपल इस कैंडल का आधा रख सकते हो, जो कि आपका होगा ऑलमोस्ट कहीं कहीं, कहीं ना कहीं 8% तक का। ये भी बड़ा ही स्टॉप लॉस है। तो अगर छोटा रखना चाहो तो 5% का रख सकते हो, बट वो बहुत रीजनेबल नहीं होगा, इसलिए इस कैंडल का हाफ रखना, मतलब फिबोनाची से आप लोग कैलकुलेट भी कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक उठाओ और 50% वाली कैंडल इन लेवल्स के आसपास आप लोग ले सकते हो यहाँ पे। तो इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। वीडियो की, अ, अपना कैपिटल सेफ रखना, और तब तक के लिए बाय।